रोज नहाना सेहत के लिए ही नहीं, साफ रहने के लिए भी बहत जरूरी है लेकिन एक ऐसी भी लड़की है, जिसने नहाना तो दूर, सालों से पानी भी नहीं छुआ है ऐसा इसलिए, क्योंकि पानी छुना उसके लिए सिर्फ मुसीबते ही लाता है एशले मौरेज नाम की इस लड़की ने आज तक स्विमिंग नहीं की, नहीं कभी बीच पर जाकर दोस्तों के साथ मस्ती की है होट वाटर बात का मज़ा लेना तो जैसे उसके लिए किसी सपने जैसा है औस्प्रेलिया के मिलबर्न की रहने वाली आशले को पानी से एलर्जी है आप सोच रहे होंगे कि भला पानी से किसी को कैसे एलर्जी हो सकती है लेकिन आशले इस सच के साथ पिछले कई सालों से जी रही है जब वो 14 साल की थी, तभी से वो पानी से दूर रहती है सिर्फ पानी ही नहीं, पसीना आने की वज़ा से भी ऐशली के शरीर में लाल-लाल रैशिस पढ़ जाते हैं इसके चलते उनको काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है ऐशली कहती है कि इसकी वज़ा से उन्हें आफिस और सडक पर शर्मिंदगी महसूस होती है इसकी वज़ा से वो बाहर भी नहीं जा पाती है कभी-कभी तो इतनी खुजली होती है कि नोचने के कारण खून आने लगता है हाला कि उनकी मा और बॉइफरेंड हमेशा उनकी मदद करते हैं लेकिन अलर्जिक होने की वज़ा से वो अपने बॉइफरेंड के साथ खुल कर नहीं जी पाती इसका इलाज ना होने के चलते आशले ने मान लिया है कि उन्हें जिंदगी भर इस बीमारी से छुटकारा नहीं मिलेगा मेडिकल भाषा में इसे एक्वाजेनिक अर्टिकारिया कहते हैं दुन्या में बेहत कम लोगों में इस तरह की अलर्जी पाई जाती है इंडिया न्यूज वाइरल की रिपोर्ट